गुड इवनिंग। तो हम लोग ट्रांसलेशन में टेंस को धुलाई कर रहे हैं, क्योंकि बुक चालू होनी है 21 के बाद सब चीज नज़ारा बदल जाएगा और आप सभी लोग बहुत खुशी-खुशी बुक्स भी लेंगे, बाकी चीज़ भी लेंगे। बोर्ड के जितने निर्देशित चैप्टर हैं सारे चैप्टर को बढ़िया से बनवा दिया जाएगा, आप घबराएं नहीं। यहाँ तो सिलेबस से ज़्यादा कुछ पढ़ाई जाएगी ज्ञान के लिए, पूरे सिलेबस को ही नहीं बल्कि एक्स्ट्रा भी मैंने कहा था वो भी मैं पढ़ाऊंगा, पढ़ा रहा हूँ। लेकिन धैर्य रखनी पड़ेगी। बुक्स को रोका गया था क्योंकि ऐप्स पर ही बुक होगी या क्लास में ही बुक होंगे, बाहरी बच्चे के लिए बुक्स नहीं होंगे यूट्यूब पर में। यूट्यूब पर में ज्ञान के लिए होगी, स्पोकन होंगे, ग्रामर के कुछ एपिसोड्स होंगे। यूँ तो मैं यूट्यूब पर भी पूरे पूरे पढ़ाया हूँ बहुत सारे चैप्टर्स, इसलिए नहीं कि सभी लोग देखें, इसलिए नहीं कि कुछ लोग देखें, बल्कि मेरा धर्म था, मेरी कर्म थी कि मैं इस कोविड में जिन जितने को मदद कर सकूं मैंने करने का कोशिश किया। कुछ ही सही वो निःशुल्क तो लिए। अब मैं उसके लिए एक नई प्रावधान भी लाने जा रहा हूं। ज्वाइन बटन का ऑप्शन मेरे को यूट्यूब के द्वारा मिल रही है बहुत जल्द। ज्वाइन बटन में मंथली फी जमा करके सुदूर देहात वाले यूट्यूब से जुड़े रहेंगे। सर यूट्यूब तो फ्री में देखते हैं, जी नहीं, ज्वाइन बटन वाले जो लोग ज्वाइन करेंगे उसके लिए स्पेशल उसी में होगा, वही लोग देख सकेंगे, बाहरी लोग नहीं। ये तो एक जनरल है यूट्यूब पर में, ये जनरल वाला चीज़ सब देखेगा, परंतु ज्वाइन बटन में सिर्फ वही लोग देखेगा और ऐप पर भी वही लोग देखेगा जो उससे जुड़ा हुआ रहेगा, बंधा हुआ रहेगा। ऐप के फी अपने अलग होते हैं, इसके फी अलग होते हैं, ये सब मंथली भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये सारी प्रक्रियाएं लेकर हम आपके यहाँ ले आएंगे। ये नहीं जो दूर वाले बच्चे वंचित हो जाएंगे, हमसे अलग हो जाएंगे, जी नहीं, सारे प्रावधान हम आपके ला रहे हैं। शुरुआती ऐप बनी थी, शुरुआती यूट्यूब पर आए थे, लेकिन 4 महीने में आपने 3 लाख लगभग 10,000 व्यूज दे करके मुझे खुश किया है। मैं भी आपको इस तरह से खुश करूंगा, मैं भी आश्वासन देता हूं, मैं आपके साथ रहूंगा। आइए टेंस में हम लोग चल रहे हैं, आज चौथे दिन के टेंस में हैं। टेंस में पास्ट परफेक्ट आज हम लोग ले रहे हैं। पास्ट परफेक्ट दो टाइप का होता है। प्रथम टाइप सिर्फ जानने के लिए, सीखने के लिए, क्योंकि इसका यूज सिंगल सेंटेंस में कम होता है, लेकिन यहां जानोगे तो टाइप 2 में इसके प्रयोग होंगे। दरअसल पास्ट परफेक्ट का प्रयोग भूतकाल में होने वाले दो क्रियाओं में से प्रथम क्रिया को बताने के लिए ज्यादा किया जाता है। जैसे कि डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था, यहां पर दो क्रिया हुई है, एक डॉक्टर साहब आए हैं और एक रोगी मरा है, लेकिन डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर गया था, रोगी के मरने का काम पहले हुआ, इसको पास्ट परफेक्ट से बनाएंगे और जो बच जाएगा उसको सिंपल पास्ट से बनाएंगे। बाकी सिंगल सेंटेंस जो होते हैं, जैसे राजू सो चुका था यानी सो लिया, सो गया, तो राजू हैड स्लेप्ट ना करके राजू स्लेप्ट से भी काम चला सकते हैं। वह मर चुकी थी या मर गई, शी डाइड से काम चला सकते हैं। शी हैड डाइड लिखने बोलने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। यूं ट्रांसलेशन की विधि है, नियम है, हम लोग सीखेंगे लेकिन इसका यूज कम होता है। आइए हम लोग देखते हैं कि आखिर पास्ट परफेक्ट को कैसे पहचानेंगे टाइप वन में। जब भी क्रिया के साथ चुका था, सीधे चुका नहीं, चुका था, चुकी थी, चुके थे, या था, ई थी, ये थे, आ था, जैसे सुना था, देखा था, छुआ था, लिया था, दिया था, किया था, चुका था, चुकी थी, चुकी थी, चुके थे, ये सारे लगा हुआ हो, समझ जाओ पास्ट परफेक्ट का वाक्य है। और इसको अनुवाद करने के लिए सबसे पहले सब्जेक्ट, तब हैड, तब we three, तब ऑब्जेक्ट लगाते हैं। जैसे कि आप यहां पर देखो टाइप वन लिखा हुआ है, डे फोर में हम लोग आ गए। तो टाइप वन में आप देखो चुका था, चुकी थी, चुके थे क्रिया के साथ लगा हुआ हो, या या था, ई थी, ये थे, या था वाले वाक्य में हैड का प्रयोग सभी के साथ करना है, इसलिए कोई लफड़ा है ही नहीं। हम लोग subject plus had plus V three plus object का नियम अपनाते हैं जब भी वाक्य में ये सब चीज मिलता है। ध्यान रहे मेरे बंधु, जैसे मैं सो चुका था, आई हैड स्लेप्ट, बोलचाल में इसको आई स्लेप्ट से काम चला सकते हैं, सिंगल सेंटेंस है, सिंपल पास्ट का प्रयोग ज्यादा करें, ठीक है ना। लेकिन अभी सीखना है, सीखेंगे हम लोग। वह अपना काम समाप्त कर चुकी थी, she had finished her work. देखते हो subject plus had plus V three plus object या अदर वर्ड्स। मैं कार्यालय पहुंच चुका था, I had reached the office. सूर्यास्त हो चुका था, the sun had set. वह सो चुकी थी, she had slept. अब निगेटिव में है, जैसे कि वह नहीं सो चुकी थी, she had not slept. सूर्यास्त नहीं हो चुका था, the sun had not set. केवल नॉट लगा देना है। हैज have had के साथ जैसे लगाते थे वैसे ही हैड के साथ नॉट लगाएंगे। और आपको जानकारी होनी चाहिए कि हैड not का ही शॉर्ट फॉर्म हैडंट होता है।
अतः बोलचाल में हम लोग हैडंट का प्रयोग भी करें, क्वेश्चन टैग में करें, शॉर्ट फॉर्म का इस्तेमाल रिटर्न में कम होता है, इसलिए हैड नोट का प्रयोग करेंगे हम लोग फुल फॉर्म में। निगेटिव वाक्य का रूल आपने देख लिया, अब कुछ वाक्य भी हम लोग देखें। कंप्यूटर जी, निगेटिव सेंटेंस को लाया जाए, जैसे वह अपना काम समाप्त नहीं कर चुकी थी, तो she had not finished her work. Sohan इस उपन्यास को नहीं पढ़ चुका था, Sohan had not read this novel. Read read read, read का स्पेलिंग वही रहता है, रेड रेड। अब यदि हैज हैव को जिस तरह हम लोग आगे करते थे उसी तरह हैड को आगे कर लेंगे, प्रश्नवाचक बन जाएगा। सारे सहायक क्रिया यदि सब्जेक्ट के आगे आ जाते हैं यानी पहले, तो क्या का रूप धारण कर लेता है। जैसे क्या हुआ सो चुकी थी, हैड शी स्लैप्ट। क्या अमीषा यहाँ आई थी, had Amisha come here. Come का भी थ्री भी कम, कम कैम कम। क्या आपने मुझको एक खत लिखा था, had you written a letter to me. क्या तुमने मुझे धोखा दिया था, हैड यू चीटेड मी। तो अब आप हैड को पहले कर लिए तो क्या हो गया, plus subject plus V three plus object interrogative बन गया। जैसे क्या वह अपना काम समाप्त कर चुकी थी, had she finished her work. इसी तरह से दूसरा वाक्य है, क्या सोहन इस उपन्यास को पढ़ चुका था, had Sohan read this novel. अब हम लेते हैं इसी में सब्जेक्ट के बाद हम नोट लगा देते हैं तो इंट्रोगेटिव निगेटिव हो गया। यूं शॉर्ट फॉर्म में हम हैडंट भी लिख सकते थे, नहीं शॉर्ट फॉर्म का इस्तेमाल अभी कम कीजिए, लर्निंग स्टेज में है, फिर हम आपको ले चलेंगे दोनों में। बोलचाल में आप यही चीज़ देखेंगे, मेरी स्टाइल बदल जाएगी स्पीकिंग में। Basic+Spoken में बोलने पर ज़्यादा फोकस होगा, प्रैक्टिकल क्लास ज़्यादा होते हैं। ये रिटर्न है और भी इंटरमीडिएट का है सिलेबस, तो सिलेबस के अनुसार हम लोग चल रहे हैं। हालांकि ट्रांसलेशन पाँच ही नंबर का होता है, फिर ट्रांसलेशन मजबूती के लिए जरूरी है, इसमें थोड़ा हट के पढ़ाते हैं। Basic+Spoken में थोड़ा हट के प्रैक्टिकल उसमें ज़्यादा होती है, थ्योरीज कम होते हैं, दोनों साथ लेकर के घंटी बनता है, उसकी आप देखिएगा मज़ा आएगा आपको लिखने बोलने में दोनों में। आइए हम लोग देखते हैं, क्या वह अपना काम समाप्त नहीं कर चुकी थी, नॉट बढ़ गया, had she not finished her work. क्या तुमने मुझे धोखा नहीं दिया था, had you not cheated cheated me. क्या आपने मुझको एक खत नहीं लिखा था, had you not written a letter to me. क्या तुमने मुझसे प्यार नहीं किया था, had you not loved me. इस तरह से वाक्य को बढ़ाएंगे, बढ़ाते चलेंगे। क्या सोहन इस उपन्यास को नहीं पढ़ चुका था, had Sohan not read this novel. इस तरह से। अब चलो डब्ल्यू एच, डब्ल्यू एच का मतलब सर जब वाक्य में कब कहां कैसे क्यों वगैरह आए तो डब्ल्यू एच होता है बबलू। ये डब्ल्यू एच को वाक्य के शुरू में रखते हैं। कोई भी प्रश्नवाचक वाक्य जो बनाते हो उसके शुरू में W H what where when रख दिया, डब्ल्यू एच बन गया। डब्ल्यू एच देखते हो शुरू में है, उसके बाद सहायक क्रिया, सहायक क्रिया सभी इंट्रोगेटिव में प्रश्नवाचक में सहायक क्रिया पहले, तब सब्जेक्ट, तब वर्ब का रूप।
तो जैसे कि वह कब अपना काम समाप्त कर चुकी थी, कब के लिए आपने क्या दिया, व्हेन, उसका सहायक क्रिया हैड, तब सब्जेक्ट, तब वी थ्री, तब ऑब्जेक्ट। अब तो इतने टेंसेस को पढ़े हो, वो भी दोबारा पढ़ रहे हो, यूट्यूब पर में तुम देखो पीछे भी हमने टेंसेस को लिया था, सिर्फ एक तरफ से हमने आर्टिकल हो, सिंटैक्स हो, थोड़ा सा प्रॉब्लम देते हुए इसको दोबारा किए हैं ताकि अब किताब हो तो ठीक रहेगी। अब जब जब आपको जरूरत पड़ी तो यूट्यूब पर से वीडियोज नहीं हटेंगे, रहेंगे लगातार। आप इसको रिवीजन इतना तक कर सकते हैं। उसके बाद ऐप से जुड़िएगा, ऐप पर भी हम घंटा दो घंटा छोड़ेंगे, एकाएक हटाने लेंगे, एक आध दिन भी छोड़ सकते हैं, हमारी आपकी मर्जी रहेगी। लेकिन आप चलते रहिए, रुकिए मत, ठीक से चलें, ठीक से बढ़ें, ठीक से पढ़ें। आइए, तो व्हेन हैड से फिनिश वर्क, ये डब्ल्यू एच का हो गया। अब डब्ल्यू एच के बाद हम लोग लेंगे फिर दूसरे टेंस को, एक और ले लेते हैं। सोहन कब इस उपन्यास को पढ़ चुका था, कब के लिए when had Sohan read this novel. अब पास्ट परफेक्ट के टाइप टू को ले चलते हैं, इसको समझना ज्यादा जरूरी है। भूतकाल में जब दो क्रियाएं हुई हों, उसमें से एक पहले दूसरा बाद में हुआ हो, तो पहले होने वाले क्रिया को यही past perfect had plus V three वाला नियम से बनाएंगे, और बाद वाले को पीछे हम लोग सिंपल पास्ट पढ़ लिए थे सब्जेक्ट प्लस वी टू वाला नियम, उससे बनाएंगे। सब पता कैसे चलेगा वो हम पता चलवाएंगे, पहले रूल को देख लो। आओ हम लोग देखते हैं। ये subject plus had plus V three plus object, ये बिफोर है, बिफोर का मतलब के पहले, और तब subject plus V two plus object है। लेकिन उल्टा यहाँ देखते हैं subject plus V two plus object, लेकिन आफ्टर के बाद और subject plus had plus V three plus object. Sir ये दो चीज है, वह लटपट हो जाएगा जी नहीं। हिंदी वाक्य जो होगा, डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था, उसको उलट देना, रोगी मर चुका था पहले ले आओ, और डॉक्टर के आने से पहले यानी इस बार डॉक्टर के आने वाला भाग को उधर ले जाओ, हिंदी के भाग को उलट देना, नंबर एक। नंबर दो, जब जब जो क्रिया पहले होगी उसको हम लोग पास्ट परफेक्ट में ही रखेंगे। जैसे आप देखते हो हैड प्लस वी थ्री यहां पर लगा हुआ है, यह पहला एक्शन को शो करता है। किस एक्शन को? पहला काम को, पहला कार्य, भूत के पहला कार्य, भूतकाल के पहले कार्य को शो करता है। और ये we to जो है वो बाद वाले क्रिया को बताएगा। तो यहां भी we to है, ये भी बाद वाली क्रिया को बताएगा।
और ये जो है ये पहले वाले क्रिया, सब में क्रिया का भाग आप जोड़ सकते हैं, यानी पार्ट, ठीक ना, कार्य वाला भाग, बाद वाले क्रिया का भाग। अब देखो भाई, दो वाक्य होंगे, दो भाग होंगे, एक में डॉक्टर के आने से पहले, एक बार रोगी मर चुका था। यहाँ देख रहे हो ना, डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था, के पहले में बिफोर लगता है और के बाद वाला में आफ्टर लगता है। याद रखना है के पहले वाला को इस नियम से और के बाद वाला को इस नियम से। सर ये तो समझ गए, लेकिन नियम कैसे याद रहेगा, बता देते हैं। के पहले का इंग्लिश क्या होता है, बिफोर। बिफोर वाले में हैड प्लस वी थ्री पहले ही रखना है, आफ्टर वाला में बाद, उसके बाद ही हैड प्लस वी थ्री रखना है। लेकिन हैड प्लस वी थ्री जिधर भी जाएगा वो पहला एक्शन को बताएगा, और वी टू जिधर भी है वह बाद वाले क्रिया यानी दूसरा एक्शन को बताएगा। अब जब एग्जाम्पल लेंगे तो और देखेंगे, हमने यहाँ पर लिख दिया है जो काम पहले हुआ हो उसे पास्ट परफेक्ट यानी subject plus had plus V three में, तथा जो काम बाद में हुआ हो उसे सिंपल पास्ट यानी वी टू वाले में नियम में रखा जाना चाहिए। इतना भी आप समझ नहीं रहे हैं तो और आइए हम वाक्य के माध्यम से समझाएंगे, क्योंकि यही तो लचीला है। कंप्यूटर जी जरा सा ऊपर ले चलिए, जरा देखना बंधु, हम आ रहा हूं तेरे लिए। सूरज उगने से पहले, यहां पहले लगा हुआ है, मैं स्नान कर चुका था। एक भाग इधर है और एक भाग इधर है, दो भाग है ना, दो काम हुआ है ना। तो लेकिन काम देखो दो भाग है, लेकिन पहला काम कौन सी हुआ, ये दूसरा भाग जो है, दूसरा भाग में पहला काम है, पहला काम है, पहले क्रिया है। और ये पहला भाग है, पहला भाग, लेकिन क्रिया क्या है, क्रिया दूसरी है, दूसरी है, दूसरी क्रिया है ये। पहले डॉक्टर नहीं आया, पहले रोगी मरा है, भाग नंबर दो है, लेकिन पहले क्रिया उसमें हो रही है। आता हिंदी के वाक्य को पलटी मार के बनाना होगा तो बन जाएगा। Subject plus had plus V three, उधर वाला भाग इधर ले आओ, बीच में बिफोर लगा दो, और तब इधर वाला भाग को उधर ले जाओ, आराम से सेट हो जाएगा। देखो मैं स्नान कर चुका था, आई हैड टेकन बाथ। अब बिफोर माने पहले, यहाँ पर बिफोर लगा दिए, अब तब इधर वाला भाग इधर, द सन रोज।
आराम से बनेगा। अब आप देखोगे डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था, यहाँ भी वही बात है। पहला एक्शन ये है, फर्स्ट एक्शन देखते हो ना, फर्स्ट एक्शन, फर्स्ट एक्शन ये है एंड सेकेंड एक्शन इधर है, डॉक्टर बाद में आया है। तो आपको मालूम है फर्स्ट एक्शन को इधर ले जाएंगे हैड प्लस वी थ्री में, द पासेंट हैड डाइड। अब पहले है तो इसकी इंग्लिश बिफोर डाल देंगे, और इधर वाला भाग को इधर ले जाएंगे तो डॉक्टर कैम we to, एक बगल हैड प्लस वी थ्री, एक बगल we to, बाद वाला में उल्टा we to पहले हैड प्लस वी थ्री बाद में, लेकिन हैड प्लस वी थ्री जिधर भी होगा ध्यान रखना है बंधु, वह पहला एक्शन को ही बताएगा। इसलिए हिंदी वाला वाक्य सभी वाक्य को उलट देना आराम से सेट हो जाएगा। अब देखो, सीता के सोने से पहले वह बाजार जा चुका था। अब बाजार जा चुका था वह पहले, सीता तो बाद में सोई। अब उसको इधर लाएंगे। अब देखो हम कैसे बनाते हैं। कंप्यूटर जी जरा ये सबको साफ कीजिए। हाँ, अब थोड़ा सा ऊपर कीजिए। बहुत ही अच्छे हैं कंप्यूटर जी, बहुत बहुत बढ़िया। हाँ, अब इस साइज को थोड़ा बढ़ा दीजिए ताकि स्पेस हो जाए बचवा लोग को। या अब आप देखो बच्चा, देखो मुन्ना, देखो मुन्नी, तुम लोग सभी लोग देखो, अनीता हो, अमीषा हो, जो भी हो, सब लोग देखो, बबलू हो, डबलू हो, कोरोना बॉय हो, अभी हो, गुड़िया हो, स्वाति हो, सभी लोग रडार पर हो, देखते रहो, सबको मैं देख रहा हूं। सीता के सोने से पहले वह बाजार जा चुका था। कौन बाजार जा चुका था? वह तो हम लोग ले रहे हैं ना, वह बाजार जा चुका था, उस भाग को पहले लीजिए। तो he had gone to market, एक भाग बना। अब पहले है बीच में, हम लोग बिफोर देंगे, आ इस भाग को इधर ले जाएंगे, सीता के सोने, बिफोर सीता। अब भी टू इसमें देना है, हैड नहीं, सेलेक्ट। देखते हो ना। अब यहां पर देखो के बाद लगा हुआ है, बाद वाला में भी इसको इधर लाना है, इसको उधर ले जाना है, लेकिन बाद वाला का नियम अलग है। पहले we to देंगे और तब इधर वाला से उधर पहला एक्शन को ले जाएंगे तो हैड प्लस वी थ्री उधर होगा, ये ध्यान रखना है। मैं एक पत्र लिखा था तो यहां पर होगा, इधर आ जाएगा, और ये वाला उधर चल जाएगा। तो मैं एक पत्र लिखा था, आई रोट अ लेटर, क्यों बाद वाला में we to पहले, I wrote a letter. After, बाद वाला में आफ्टर, आफ्टर मीन्स बाद, तो बाद हैड प्लस वी थ्री होगा, बिफोर मीन्स पहले, पहले ही हैड प्लस वी थ्री होगा। आफ्टर राजू had come here, वर्षा होने से पहले, अब पहले आ गया तो मैं अपना काम समाप्त कर चुका था, उसको इधर ले आओ। I had finished my work, यानी कंप्लीटेड माय वर्क बिफोर। वर्षा शुरू होना, इट भी टू इधर बचा, रेन माने वर्षा होना, रेन। अब वर्षा शुरू होने रहता तो बिफोर इट स्टार्टेड रेनिंग। यहाँ ध्यान देना है, इधर वाला उधर जा रहा है, उधर वाला इधर। बिफोर मीन्स पहले, तो पहले ही had plus V three, after means बाद, बादे में हैड प्लस वी थ्री, और जो भाग बच गया उसमें वी टू। इधर वाला उधर, उधर वाला उधर होने से उल्टा नियम भी हो जा रहा है, ध्यान रखना है। तुम्हारे स्टेशन पर पहुंचने के पहले गाड़ी खुल चुकी थी, गाड़ी में सब यहाँ ट्रेन लेंगे स्टेशन पर और गाड़ी नहीं। द ट्रेन हैड स्टार्टेड भी हम दे सकते हैं, पहले है, लेकिन प्रस्थान करना के सेंस में हम लोग डिपार्चर लेते हैं, डिपार्चर्ड। कॉमन सेंस में हम लोग देंगे स्टार्टेड, यहाँ S T R T E D, चूंकि खुल चुकी थी, लेकिन प्रस्थान कर चुकी थी इस सेंस में हम ले रहे हैं प्रस्थान। तो हैड डिपार्चर्ड, अब पहले है तो बिफोर। अब क्या है तुम्हारे स्टेशन से, यानी यू भी टूरिस्ट कहां पहुंच चुके थे बाबू, द स्टेशन। तो याद रखना है, इसमें ही लटपटाता है लोग। इसको फिर से हम लोग बीच बीच में बनवाएंगे, निगेटिव इंट्रोगेटिव करवाते हुए अलग से असाइनमेंट देंगे, पहले एक बार समझ लो। अब अगला टेंस पर हम लोग चलते हैं, उसका नाम होगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। अपने लोग प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस पढ़े थे, रहा था, रही, रहा है, रही है, रहे हैं, उसी तरह से हो जाएगा रहा था, रही थी, रहे थे। लेकिन एक बात दोनों में कॉमन है कि भूतकाल का कोई समय होगा। जब सीधे रहा हूँ, रही हूँ, रहे हो, या रहा था, रही थी, रहे, इज आर एम या वाज वर प्लस वी फोर। लेकिन इसमें ना is R M was were कुछ नहीं लगेगा, वी फोर नहीं लगेगी, वी फोर लगेगी, परंतु हैड बीन लगेगा था वाले में, और हैज बीन हैव बीन लगा था रहा है, रही है वाले में, क्योंकि भूतकालिक समय होता है। और भूतकालिक समय में सिंस फोर का प्रयोग हमने बताया था कि जब भी घंटा, मिनट, सेकेंड, दिन, सप्ताह, महीना, वर्ष, दशक और शताब्दी हो तो उसे फोर लगेगा।
और बाकी निश्चित समय समय सिंस लगेगा। ये सारी चीज पीछे वाली याद रखनी है, तभी आगे दौड़ोगे। इसलिए पुस्तकें लेना बहुत जरूरी है। मैं भी सिलेबस को एक किताब को रोके हुए था, दोबारा एक तरह से रिवीजन करवा रहा था कि मैं भी आपकी गतिविधि पर ध्यान रखा हूँ। आपको बनाने के उतने शस्त्र नहीं मिल रहे हैं। पीडीएफ में दोबारा पैसा बेकार लगाइएगा, एक बार ही पुस्तक लेकर रखेगा, अपने ही पढ़ेगा, भाई बहन को ही पढ़ाइएगा, पुस्तकें खराब नहीं होती है, ठीक है। ज़्यादा प्रैक्टिस सेटों से मिलेगा ना। हम डिस्कस यहाँ पर करेंगे वीडियो के माध्यम से भी और क्लास में भी। आप लोग धैर्य बनाकर सिर्फ रहे कुछ दिन और। आइए हम लोग ले चलते हैं। तो जब भी दूसरी टेंस लाया जाए कंप्यूटर जी, इसका नाम है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। अब थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं। साइज को छोटा बड़ा करना अपने हाथ में है। विज्ञान ने बहुत चीज दिया, बहुत जल्दी बढ़ा लो, बहुत जल्दी घटा लो। आओ, जब भी वाक्य में क्रिया के साथ रहा था, रहे थे लगा हो तथा कुछ भूतकालिक समय दो घंटे से, चार दिनों से, पाँच महीने से, सुबह से, 1975 से कुछ भी समय लगा हो तो समझ जाना पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का वाक्य है। और ऐसे वाक्यों में इज आरम नहीं लगाना, वाजवर नहीं लगाना, न है वाला में इज आरम, न था वाले में वाजवर, हैड बीन लगेगा था वाले में, हैज बीन have been उसमें लगा था। अतः सब्जेक्ट के साथ आप लोग क्या करोगे, जब ध्यान दे दोगे, क्या करोगे, सब्जेक्ट के साथ हैड प्लस बीन, तब भी फो, यहाँ पर वाज दोगे तो गलती हो जाएगा, है वाले में इज आरम दो गलती हो जाएगा। बस उसी का तो है, वहाँ हैज have been था, यहाँ हैड बीन है। हैड सबके साथ लगता, कोई लफड़ा है नहीं। तो आप subject plus had been plus V four दे दो, ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड्स दो, अंत में सिंस फोर प्लस टाइम ये लगाओ। जैसे राम पांच वर्षों से भीख मांग रहा था, राम हैड बीन बेगिंग। अब समय लगाना पांच वर्षों वर्षों है, घंटा मिनट सेकेंड दिन महीना वर्ष रहे तो उसे फोर लगाएंगे, फोर फाइव ईयर्स। इसी में लंबा लंबा बनवाएंगे हम लोग इक्कीस तारीख के बाद। जैसे बनवारी लाल बनिया अपने बगल के बैग से मेरे गांव के गरीब बच्चों के बीच बारह बजे से बतासा बांट रहे थे। छबीला लाल दास के छत पर छब्बीस छत्तीस दिनों से छुछुआ रहे थे। चंदू के चाचा चांदनी के चाची के साथ चांदनी रात में चांदी के टेबल पर चांदी कटोरी में चांदी के चम्मच से चार मिठाइयां चौबीस घंटे से खा रहे थे या चबा रहे थे। ये लंबी लंबी वाक हम लोग इक्कीस तारीख के बाद ऐप पर बनवाने जा रहे हैं, क्लास में भी बनवाने जा रहे हैं, यूट्यूब पर भी कभी-कभी दे देंगे, आपको दिक्कत नहीं होगी। लेकिन यूट्यूब पर भी स्पेशल बच्चों के लिए हम ज्वाइन बटन ला रहे हैं। ज्वाइन बटन दबाते ही आप ज्वाइन कर लेंगे, उस पर स्पेशल आपके लिए वीडियो वही जाएगा जो क्लास में होगा, ऐप में होगा, वो आप भी देख सकते हैं मंथली पेमेंट करके भी हम लोग ला रहे हैं प्रावधान। बस इसे किस तक खुल रही है सब चीज, हम भी खुल जाएंगे और आपके लिए बेजोर स्थिति में आएंगे। थोड़ी खुलने की केवल निर्देश आई है तो मेरी आवाज में देखते हो चेंजिंग आ गई।
मैं भी मायूस हो रहा था, ना पैसे ज़्यादा मिल रहे थे, ना ऐसे ज़्यादा मिल रहे थे, ना वैसे ज़्यादा मिल रहे थे। अब सब कुछ की थोड़ी तो आशा बढ़ गई। आपका रिजल्ट बेहतर होगा इंग्लिश में, फिर वैसा ही, फिर पंचानवे छियानवे संतानवे की बारी आ रही है। लेकिन मेहनत आप ही करना होगा, हम नहीं करेंगे ना। हम अपने लिए मेहनत कर रहे हैं पढ़ाने के लिए, पढ़ने के लिए आप अपना मेहनत करेंगे, दोनों मेहनत जब जुटेगा रिजल्ट बहुत अच्छी होगी। आई राजू पांच मिनट से मुस्कुरा रहा था, तो राजू वाज स्माइलिंग नहीं करेंगे, Raju had been smiling for five minutes. अब तीसरा देखेंगे, शिवानी दो वर्षों से कत्ल कर रही थी, कत्ल स्ले, मर्डर मीन्स हत्या। Shivani had been slaying for two years. अब आइए, हम नहीं होता तो बना देते हैं। आइए थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। शिवानी, ये सी है, तलाबेश्वर होता तो एस एच आई देते। शिवानी जो नाम है, नाम कोई भी हो सकता है। शिवानी हैड बीन स्लेइंग कितने वर्षों से? दो वर्षों से, फॉर टू इयर्स। वह दोपहर से खाना बना रही थी। She was, she was नहीं, had, she had been cooking. अब सीधे रहता वह खाना बना रही थी तो she had been cooking food हो जाता, लेकिन यहाँ पर समय दे दिया इसलिए हैड बीन रोकना पड़ा मेरे को, है ना। हैड बीन कुकिंग फूड कब से? दोपहर से, सिंस। इसमें घंटा मिनट सेकेंड दिन महीना वर्ष नहीं है, सिंस नोन। बच्चा रात से चिल्ला नहीं रहा था। अब नहीं लग गया तो हम निगेटिव में ले जाएंगे, लेकिन इस नहीं को तब तक हटा देते हैं, ठीक ना। लीजिए, और नहीं रहेगा तो भी हम बना देंगे, घबराइए नहीं। बच्चा, the child, had, हम हटा लेते हैं इतना, तभी आपको बताएंगे जादू। हैड बीन क्राइंग, कब से भैया? रात से, सिंस नाइट। अब कहोगे सर ये जो है नहीं, यदि रहता तो क्या करते? अरे मान लो यहां नहीं है, यहाँ नहीं मान लो है तो हम लोग नोट लगा देंगे, और नहीं नहीं रहेगा तो नहीं लगाएंगे, है ना। चूंकि नी नोट वाला अलग रखे हैं, यहाँ पर नहीं लगे था तो had not been crying since night हो गया ना। अब आप देखोगे राम पांच वर्षों से भीख नहीं मांग रहा था या मांग नहीं रहा था, Ram had not been begging, है ना, फॉर फाइव ईयर्स। यहाँ निगेटिव में हम बना हुआ देंगे, आप इसको देखते रहोगे निगेटिव में सिर्फ नॉट बढ़ जाती है और कुछ नहीं बढ़ता, बस निगेटिव में सिर्फ सोचो ना नॉट लगा दिया। सविता बचपन से अंग्रेजी नहीं बोल रही थी, Savita had not been speaking English since childhood. नहीं, जो बच गया समय सब पॉइंट ऑफ टाइम में आ जाएगा, घबराने की कोई जरूरत है ही नहीं। अब आगे देखो, हे मुन्ना, हम इंट्रोगेटिव की ओर ले चलते हैं। सर तो इंट्रोगेटिव में क्या होता है? कच्छू नहीं होता है, आपको तो पहले ही बता दिया, सहायक क्रिया पहले, उसका सब्जेक्ट, बाकी नियम वैसे ही। तो देखो हैड पहले, तब सब्जेक्ट, तब been plus V four plus object plus since या फोर प्लस टाइम, इंट्रोगेटिव हो गया। क्या राम पांच वर्षों से भीख मांग रहा था? Had Ram been begging for five years. अब इसमें हम मान लो नहीं लगा देते तो नोट लगा देते, हैड राम नॉट बीन, लेकिन वो भी आएगा। क्या सविता बचपन से अंग्रेजी बोल रही थी? Had Savita been speaking English since childhood. कहीं कोई दिक्कत है कहाँ? अब इंट्रोगेटिव निगेटिव में सिर्फ नोट बढ़ाना है भाई, इसी में नोट बढ़ा लो, had plus subject plus not, तुम्हारी मर्जी हो तो हैडंट भी कर सकते हो, लेकिन रिटर्न में फुल फॉर्म का इस्तेमाल ज़्यादा होनी चाहिए। तो had plus subject plus not been plus V four plus object plus since for plus time. जैसे क्या सविता बचपन से अंग्रेजी नहीं बोल रही थी, अब नहीं आ गया तो कोई जुल्म तो नहीं हो गया। Had Savita not been speaking English since childhood. देख रहे हो, हम उधर भी कर सकते हैं, थोड़ा सा ले लो। अब डब्ल्यू एच में क्या होगा, बस इसी वाक्य में शुरू में डब्ल्यू एच लगा दोगे तो डब्ल्यू एच का निगेटिव हो जाएगा, और इंट्रोगेटिव जो ऊपर वाला बनाया उसके शुरू में डब्ल्यू एच लगा दोगे तो डब्ल्यू एच का हो गया क्वेश्चन। तो क्वेश्चन के लिए एक ही बात याद रखना है कि सहायक क्रिया पहले, तब सब्जेक्ट, तब शेष नियम, और उसी सहायक क्रिया के पहले डब्ल्यू एच लग जाती है तो डब्ल्यू एच बन जाता है। जैसे आप देख लो डब्ल्यू एच वर्ड कहाँ आया सबसे पहले, तब सहायक क्रिया, तब सब्जेक्ट प्लस शेष नियम वही है। जैसे राम पांच वर्षों से कहाँ भीख मांग रहा था, कहाँ का इंग्लिश हम वेयर देंगे, where had Ram been begging for five years. Ram पांच वर्षों से भीख क्यों मांग रहा था, क्यों का English why, why had Ram been begging for five years. कैसे मांग रहा था, how had Ram been begging for five years. इस तरह से हम लोग भागेंगे। आओ मेरे बच्चों, ये तुम्हारा हुआ आज का टेंस का दो टेंस समाप्त। इसके बाद हम लोग सभी लोग जो हैं द एंड लिख करके विदा लेना चाहेंगे। इसके साथ मुझे विदा दें। फिर हम अगली श्रेणी में चलेंगे फ्यूचर में। फ्यूचर के दो टेंस एक दिन लेंगे, एक दिन दो टेंस, उसके बाद इस पर बनवाते रहेंगे मिसलेनियस, तब देखेंगे तब मजा आएगा। हम क्विज भी बहुत जल्दी लेने जा रहे हैं, पहले एक्टिव पैसिव का क्विज लेंगे, फिर सिंटैक्स का क्विज लेंगे, फिर हम आर्टिकल का लेंगे, जितने चैप्टर पढ़ाते जा रहे हैं, फिर चैप्टर वाइज पोएम और प्रोज जो पढ़ाएंगे बुक्स, उसमें से ऑब्जेक्टिव पढ़ा लेंगे, तीन चार चैप्टर पर क्विज करवा देंगे, बहुत अच्छा लगेगा। अभी सिस्टमेटिक हुए कहाँ हैं, बस चलना सीख रहे हैं। धन्यवाद, बाय बाय।